आज हम बनाएंगे मटन एंड टींडे बहुत ही कमाल की रेसिपी है और बहुत आसान तो चलें देखते हैं इस वीडियो में किसको किस तरह बनाया जाता है असलाम लेकुम वैलकम टुजियास किचन तींडे मटन बनाने के लिए सबसे पहले हम मटन को वाश करके वॉयल कर लेंगे मटन को हम 15 मिन्ट का प्रेशर लगाएंगे आप अपने इलाके और पाने के हिसाब से प्रेशर कम या ज्यादा कर सकते हैं अब इसमें एक स्माल साइज का प्याज और दो उदत सबस मिर्च डालेंगे और साथ में हाफ टेबल स्पून नमक का एड़ कर देंगे अब इसमें थोड़ा सा पाने डालना हमने जस्ट वन गलास पाने काफी होगा अब हम इसको प्रेशर लगा देंगे और 15 मिन तक प्रेशर को चलने देंगे अब हम दूसरे बरतन में मसाला रैडी कर लेते हैं मसाला रैडी करने के लिए हमें चाहिए एक कप ओएल और उसके बाद दो मीडियन साइज के बारी कटे हुए प्यास इनको हमने लाइट गोल्डन कलर आने तक फ्राई करना है जब इनका कलर लाइट गोल्डन हो जाएगा तो फिर हम इसमें एड़ कर देंगे ग्रीन चिली और जिंजर गार्लिक पेस्ट और फिर इसमें जाएंगे दो ओद मीडियम साइज के टमाटर का पेस्ट अब इसको हम दो मिर्ट तक फ्राई करेंगे उसके बाद दूसरे मसाले अड़ करेंगे सबसे पहले इसमें जाएगा हाफ टेबल स्पून नमक हाफ टेबल स्पून हमने मतन में डाल लिया था और हाफ टेबल स्पून हम इसमें डाल देंगे उसके बाद हाफ टेबल स्पून रैड मिर्च वन टी स्पून हल्दी हाफ टेबल स्पून खुश्क दनिया अब इस मसाले को हम तकरीबन 7 मिन तक प्राई करेंगे यहां प्रैशर को लगे विए 15 मिन हो चुके थे यह देखें मटन अच्छी तरह गल चुका है अब यह जो अंदर पानी है इसको हम अच्छी तरह ड्राई कर लेंगे जब पानी ड्राई हो जाएगा तो फिर हम इसमें त्यार किया हुआ मसाला एड़ कर देंगे मसाला हमने सेपरेट इसलिए बनाया है ताके टमाटर और प्याज अच्छी तरह घल जाएं अब इसमें इस तरह टींडे कट करके डाल दें और फिर इनको छे से साथ मिन्ट तक अच्छी तरह फ्राई कर लें उसके बाद हम इसमें दो गलास पानी के आड़ कर देंगे पानी आड़ करने के बाद हम पाँच मिन्ट का फिर इसको प्रेशर लगाएंगे ताके टींडे भी अच्छी तरह पक जाएं यहां पांच मिन्ट का प्रेशर लगाना है इससे ज्यादा प्रेशर नहीं लगाना प्रेशर को लगे हुए पांच मिन्ट हो चुके थे अब प्रेशर को ओपन किया है तो यह देखें हमारे जबर दस सी टींडे रेडी हो चुके हैं बिल्कुल सालन रेडी है अब हम इसको गार्णिश करते हैं तो गार्णिश करने के लिए सबसे पहले पीसा हुआ गरम मसाला हाफ टेबल स्पून इसके उपर डाल देंगे और फिर इसके उपर बरी कटा हुआ धनिया डाल देंगे जिसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है यह देखें आपको प्लेट में निकाल कर दिखाती हूँ इस तरह प्लेट में डालें और सर्व करें अमीद है आपको यह रेसिपी अच्छी लगी होगी अगर SP अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें अगर आप चैनल पर न्यूँ है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें आके आने मली हर वीडियो आप तक हमती रहे अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अल्ला हाफीज